हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है इसमें हमें दे रखा है lens having focal length F and aperture of diameter D forms an image of intensity I. यहाँ पे हमें इमेज की इंटेंसिटी दे रखी है और हमें लेंस की focal length भी दे रखी है जो कि f है, और यहाँ पे हमें aperture का diameter दे रखा है डी। फिर हमें आगे क्वेश्चन में क्या रखा है, aperture of diameter D by two in central region of lens is covered by a black paper. Focal length of the lens and intensity of the image now will be respectively. फिर हमें क्या रखा है कि जो सेंट्रल रीजन है लेंस का उसको कवर कर दिया गया है ब्लैक पेपर से, और जो aperture है diameter जितना कवर किया गया है वो डी बाई टू है उस aperture का diameter. फिर हमसे क्वेश्चन में पूछ रखे हैं कि जो focal length है लेंस की और इंटेंसिटी है हमारी इमेज की वो कितनी होगी। तो वैसे हम जानते हैं कि जो यहाँ पे हमारा focal length होगी वो तो चेंज होने वाली नहीं है, क्योंकि जो हमारी focal length है वो डिपेंड करती है radius of curvature of the lens पे, refractive index of the lens material पे, यानी कि जो हमारा लेंस किस मटेरियल से बना है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करेगी। और फिर हमारी डिपेंड करता है लेंस की focal length refractive index of the medium in which the lens is place, यानी कि हमने जो लेंस है वो किस मीडियम में प्लेस्ड कर रखा है उस पर भी हमारी focal length depend करती है। यानी कि यहाँ पे जो हमारा लेंस की focal length है वो तो f ही रहने वाली है, यानी कि हमारा सेकंड ऑप्शन और थर्ड सॉरी फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ये तो गलत हो जाएगा। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं, पहला और तीसरा। तो गाइस हम जानते हैं कि जो हमारी इंटेंसिटी होती है वो किस पे डिपेंड करती है, वो एरिया पे डिपेंड करती है। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि एरिया तो जी चेंज हो रहा है, जिसमें से लाइट बा-, बाहर आ रही है जितने एरिया से वो तो चेंज हो रहा है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया I one is equal to A one upon में I two is equal to A two, और यहाँ पे हमें आई टू फाइंड करना है और I one हमें क्वेश्चन में दे रखा है आई वन, I one हमें क्वेश्चन में आई ही दे रखा है, ठीक है। इस तो पहले हम एरिया निकाल लेते हैं इनिशियल, जब हमारा लेंस कवर्ड नहीं है। तो हमें पता है एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर। हमें क्वेश्चन में दे रखा है लेंस का diameter, तो हमें पता है आर हम कैसे निकाल सकते हैं diameter से, diameter से, तो वो उसका फॉर्मूला होता है R is equal to D by two. तो मैंने यहाँ पे आर की जगह डी बाई टू रख दिया और उसका स्क्वायर कर दिया, जो तो हमारा एरिया आ रहा है इनिशियल एरिया वो आ रहा है पाई डी स्क्वायर अपॉन में फोर, ये आ रहा है। अब हमारा जो लेंस है वो कवर्ड हो गया है, तो हम पहले ये देख लेते हैं कि हमारा जो लेंस है वो कितना कवर्ड हुआ है, उसका एरिया निकालते हैं, ठीक है गाइस। तो हमारा जो लेंस है वो हो गया है कवर्ड डी बाई टू कवर्ड हुआ है। तो यहाँ पे हम एरिया का फॉर्मूला जानते हैं जो कि मैंने वापस लिख दिया है, A is equal to pi bracket में डी अपॉन में टू ब्रैकेट क्लोज इसका स्क्वायर। लेकिन यहाँ पे जो हमारा डी होगा वो डी बाई टू हो जाएगा, जो कि मैंने नीचे लिख दिया ये। तो इस पूरे का जो स्क्वायर करने के बाद जो हमारा एरिया आ रहा है कवर्ड, वो आ रहा है पाई डी स्क्वायर अपॉन में सिक्सटीन। अब हम देखते हैं कि जो हमारा रिमेनिंग एरिया जिसमें से लाइट आ रही है वो कितना है। तो हम इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, हम इनिशियल एरिया में से जो हमने अभी निकाला है कवर्ड एरिया उसको माइनस कर देंगे। तो जो हमारा रिमेनिंग एरिया आ रहा है वो आ रहा है three pi D square upon में सिक्सटीन, और इसको मैंने ए टू कंसिडर कर लिया है। तो गाइस यहाँ पे हमारे पास ए वन की भी वैल्यू है, ए टू की वैल्यू है, और I one हमें पता है जो कि हमें क्वेश्चन में आई दे रखा है, और हमने अब बस आई टू निकालना है। तो गाइस यहाँ पे मैंने आप देख सकते हैं मैंने रख दी अपनी वैल्यू सारी। तो पाई डी स्क्वायर से पाई डी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, फोर से ये सिक्सटीन कट जाएगा, तो यहाँ पे फोर आ जाएगा। ठीक है गाइस, और ये क्या बन जाएगा हमारा I one upon में I two is equal to one by four upon में थ्री बाई फोर, ये बन जाएगा। तो गाइस ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, सॉरी गाइस ये फोर यहाँ फोर नहीं आएगा, ये फोर नहीं आएगा, यहाँ पे वन ही रहेगा, ऊपर जो वन, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा हमारा आई टू आएगा, आई टू आएगा गाइस हमारा three by four I one. और यहाँ पे हमें पता है कि I one हमें क्वेश्चन में दे रखा आई, तो I one की जगह हम आई लिख देंगे, तो हमारा आई टू आ गया थ्री आई बाई फोर। तो आइए देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो गाइस इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर फोर्थ सही होगा। और गाइस अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछेगा। Thank you guys.